सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। Hello viewers, welcome to my channel Bharat Budgies Lovebird. तो आज की वीडियो का जो टॉपिक है उसमें हम बात करने वाले हैं कि जो हमारे budgies Parrot होते हैं या फिर Lovebird होते हैं, उनको हम किस तरीके से healthy रखें और किस तरीके से हम उनको फिट रखें और किस तरीके से हम उनको एक्टिव रख सकते हैं। बहुत सारे जो नए जो नए बर्ड्स जो पालते हैं, जो नए नए बर्ड्स रखते हैं, तो उनके साथ होता क्या है कि सबसे बड़ी उनको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है कि उनके जो budgies Parrot होते हैं ना कि या फिर Lovebird जो भी वो रखते हैं, उनके अंदर क्या होता है कि वो एक्टिव नहीं होते और थोड़े बीमार टाइप में हो जाते हैं, क्योंकि वो नए नए होते हैं और उनका केयर ट्रीटमेंट उनको करना नहीं आता है, तो वो उनको समझ नहीं आता कि क्या करना है, ठीक है। तो मैं आपको बहुत सारी बातें इस वीडियो में बताऊंगा, आपको एक एक पॉइंट आपको एक एक पॉइंट आपको देखना है, आपको सुनना है, ठीक है। उम्मीद है कि जो जो मैं पॉइंट आपको बताऊंगा आप उन्हें फॉलो कीजिएगा। अगर आप फॉलो करेंगे तो आ, मैं आपको ये गारंटी दे रहा हूँ कि आपके जो बर्ड्स हैं वो हंड्रेड एंड वन परसेंट बिल्कुल healthy हो जाएंगे, ठीक है, और फिट हो जाएंगे, एक्टिव भी हो जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो पूरी वीडियो को देखिएगा, वीडियो को बिल्कुल स्किप ना कीजिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है इस वीडियो को, तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। तो शुरू करते हैं वीडियो को। कुछ पॉइंट हैं जो मैं आपको बताऊंगा, चाहे तो आप उन पॉइंटों को नोट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे टेम्परेचर की, ठीक है। टेम्परेचर का दोस्तों जो बर्ड्स हैं, जो Parrot हैं, उनका उनके ऊपर बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। मेन टेम्परेचर बहुत ज़्यादा मेन होता है, क्योंकि जो हम बर्ड्स रखते हैं, जैसे कि जिस भी मौसम में हम बर्ड्स लाएं, अगर ज़्यादा गर्मी होगी तो भी ये सर्वाइव नहीं कर पाते हैं, तो इनको बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। तो अब तो सर्दियों का टाइम चल रहा है, तो हमें इनकी सर्दियों में तो बहुत ज़्यादा केयर की इनकी ज़रूरत होती है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें इनका जो टेम्परेचर है वो बिल्कुल मेंटेन करना है। सर्दियों के टाइम में, जो सर्दियों का टाइम होता है उस उन टाइमों में हम इनको थोड़ा ढक के रखना है, ठीक है। और जो इनका टेम्परेचर है कम से कम तीस डिग्री से लेके पच्चीस से तीस डिग्री के बीच में इनका जो टेम्परेचर है वो होना चाहिए, ठीक है। अगर इनका टेम्परेचर पच्चीस पच्चीस से ट्वेंटी फाइव से थर्टी डिग्री पर है तो ये अच्छे खासे एक्टिव रहते हैं। ज़्यादा सर्दी होती है तो लोग समझ नहीं पाते हैं हमें क्या करना चाहिए। तो आपको सबसे पहले टेम्परेचर को मेंटेन करना है। गर्मी का टाइम है, गर्मी के टाइम में आपको जो आपकी कॉलोनी है उसमें जो हवा आती है वो दोनों तरफ से आपकी कॉलोनी है या केज है दोनों ओपन होना चाहिए, यानी कि अगर हवा आ रही है तो उसे जाने का रास्ता भी मिलना चाहिए, यानी वेंटिलेशन होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ये तो हो गया टेम्परेचर। अब बात करेंगे कि budgies को हम क्या करते हैं, हम सॉफ्ट फूड वगैरह या फिर जो भी हम दे दे हैं फीड वगैरह, तो होता क्या कि budgies थोड़ा ये खाते ज़्यादा है, ठीक है। खाने के साथ क्या करते हैं कि जो इनका डाइजेशन सिस्टम होता है वो थोड़ा वीक हो जाता है, ज़्यादा खाते हो, ठीक है। तो हमें इनका जो डाइजेशन सिस्टम है इनका, उसे हमें सॉलिड बनाने के लिए क्या करना है, हमें इनको नेचुरल जो ग्रीन फूड फूड होता है, जैसा कि पुदीना हो गया, ठीक है, आपको ग्रीन पुदीना इनको देना है, ठीक है। उससे क्या होता है दोस्तों कि इनको जो डाइजेस्ट सिस्टम है वो बिल्कुल फिट रहता है। वीक में आप दो बार दे सकते हो अगर सर्दियों के टाइम में, अगर गर्मियों का टाइम है तो वीक में आप एक बार दे दीजिए, वो इनफ है, ठीक है। और एक सिरप आती है लिव फिफ्टी टू, आप वो सिरप भी दे सकते हो। एक लीटर पानी में एक ढक्कन आप डाल लीजिए, ठीक है, वो अपने पैरेट को सुबह सुबह मॉर्निंग में दे दीजिए, ठीक है। ये तो हो गया इनका डाइजेशन सिस्टम, ठीक है। अब नंबर तीन पे बात करेंगे हम एंटीबायोटिक जो दवाई होती है, मेडिसिन होती हैं। आप आ, महीने में या फिर दो महीने में आपको एंटीबायोटिक का जो कोर्स है वो वो ज़रूर कराना चाहिए, क्योंकि होता क्या दोस्तों, बहुत सारे जो आ, जो हम जो इनके जो पेट के अंदर दोस्तों क्या होता है, कीड़े वगैरह पड़ जाते हैं और इनको बहुत सारी बीमारियां होती हैं। उनसे बचने के लिए टेम्परेचर हो गया, उससे बचने के लिए हमें इनको एंटीबायोटिक कोर्स तीन दिन का कोर्स होता है, ठीक है। कोई भी एंटीबायोटिक आप ले सकते हो, ठीक है। आ, आपको मेडिकल स्टोर से कोई भी एंटीबायोटिक मिल जाएगी आपको, उसका कोर्स आपको तीन दिन कराना है। उससे होता क्या है कि इनके अंदर कोई भी अगर दिक्कत होगी, ए ए टू जेड को भी दिक्कत होगी, वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो आपको एंटीबायोटिक का कोर्स कराना है, ठीक है। ये एंटीबायोटिक हो गया। और दोस्तों नंबर पाँच पे आएगा सॉफ्ट फूड, ठीक है। आपको उनको क्या करना है, आपको उनको एक अच्छा सॉफ्ट फूड देना है, ठीक है। सॉफ्ट फूड में आप क्या करेंगे, बॉइल्ड राइस हो गए, ठीक है, और गंदम वगैरह हो गया, गेहूँ गेहूँ भिगो के हो गए, ये आपको सॉफ्ट फूड इनको देने हैं। आप ध्यान रखिएगा कि सॉफ्ट फूड आप इनको ज़्यादा ना दें, आ, वीक में तीन दिन तो नहीं, तीन दिन आप दे सकते हो इनका, तीन दिन आप इसे सॉफ्ट फूड दें। बाकी के जो चार दिन हैं वो आप उनको ड्राई फूड यानी कि जो कांगनी वगैरह होता है, बाजरा होता है, आप उसी पर रखें, ठीक है। आपको ज़्यादा इनको सॉफ्ट फूड ना देना, क्योंकि अगर ज़्यादा सॉफ्ट फूड देंगे तो इनको डाइजेशन की वजह से इनको लूज मोशन रखने के चांस ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए आपको इनको ज़्यादा सॉफ्ट फूड नहीं देना, बस एक एक, एक लिमिट क्वान्टिटी में आपको इनको एक सॉफ्ट फूड देना है, ठीक है। तो ये हो गया सॉफ्ट फूड। अब आती है इनकी डिवॉर्मिंग। डिवॉर्मिंग क्या होता है उसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊँगा, ठीक है। तो आप वो वीडियो देखिएगा, मैं अभी आने वाले टाइम में मैं बनाऊंगा दो तीन दिन में। तो आपको क्या करना है, टाइम टू टाइम आपके बर्ड्स को डिवॉर्मिंग कराना ज़रूरी होता है। डिवॉर्मिंग में क्या होता है कि जो हमारे कराने की ज़रूरत होती है, क्योंकि जो बर्ड्स होते हैं उनके उनके पेट के अंदर कीड़े पैदा हो जाते हैं। वो कीड़े क्या करते हैं, जो जो भी ये चीज़ जो भी ये खाते हैं बर्ड्स, उसे खुद खुद मतलब एब्जॉर्ब कर लेते हैं, और जो खाना है वो इन budgies parrot को या फिर पैरट जो भी आप रख रहे हैं Love bird वगैरह उनको नहीं लगता है। तो उसकी वजह से जो उनका बॉडी होती है वो वीक हो जाती है। वीक होने के साथ साथ वो बहुत कमज़ोर हो जाते हैं, खाना पीना बंद कर देते हैं, तो उनकी डेड हो जाती है, ठीक है। तो आप परेशान हो जाते हो, तो इसलिए आपको इनको इनकी डिवॉर्मिंग करानी ज़रूरी है। तो वीडियो बनाऊंगा इसकी मैं, देखेगा आप भी।
लास्ट में अब बात आती है एग फूड की। सर्दियों के टाइम में आप इनको एग फूड दीजिए। एग फूड के अंदर क्या होता है दोस्तों, कैल्शियम वगैरह कैल्शियम वगैरह होती है, ठीक है। तो कैल्शियम वगैरह आप कैल्शियम वगैरह आप रख सकते हो। तो कैल्शियम वगैरह की कमी होती है। और कैल्शियम की कमी नेचुरल फूड में क्या होता है कि हम एग फूड एग फूड एक बहुत अच्छा एक, एक जो नेचुरल जो कैल्शियम का स्रोत है, ठीक है। तो उससे एक बहुत अच्छी इनको कैल्शियम मिलता है। होता क्या है दोस्तों, जो हम budgies Parrot रखते हैं वो ज़्यादा ब्रीड कर लेते हैं तो उनके अंदर कैल्शियम की कमी होती है। कैल्शियम की कमी होने के कारण उनका जो जो बॉडी है वो बिल्कुल वीक हो जाती है। तो हम उनके कैल्शियम ये एग फूड देकर भी उनको हम healthy और स्वस्थ रख सकते हैं, ठीक है। ये कुछ कुछ पॉइंट हैं, आप इन पॉइंटों को फॉलो कीजिएगा कि मैं आपको एक गारंटी दे रहा हूँ, अगर आप इन पॉइंटों को फॉलो करेंगे, ठीक है, तो आपके जो budgies Parrot हैं वो फिट और healthy रहेंगे। क्योंकि दोस्तों मेरे को भी तीन तीन साल हो गए हैं तो मेरे को भी थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस हो गया है, ठीक है। जो जो बातें मैं खुद मैं खुद करता हूँ वो बातें मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। वो बात मैंने खुद फॉलो करी है तभी मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं ऐसे ही हवा में तीर मार रहा हूँ, ठीक है। जो बात मेरे को, जो मैंने खुद फील करी हुई है, जो मेरे budgies को मैं ट्रीटमेंट करता हूँ, जो मैं budgies, आप मेरे budgies देखिए कितने healthy है, ठीक है। इनका साइज़ देखिए है और इनको ये फिट कितने हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा ये फिट है, ठीक है, आप देख रहे होंगे। आ, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो। अगर दोस्तों मेरी वीडियो पसंद आई हो तो एक छोटा सा लाइक कीजिएगा। लाइक करने के साथ आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, वो रेड कलर का, वो भी दबा दीजिए। वो दबाने के साथ ही आपको एक बेल आइकन अपीयर हो जाएगा, आप उसे दबा दीजिए ताकि फ्यूचर में कोई भी वीडियो नई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके कंप्यूटर आपको स्क्रीन पर मिल जाए। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपको नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। नमस्ते, गुड बाय दोस्तों।